नमस्कार मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मैं हूँ प्रवीण बंसल और आज हम कर रहे हैं कक्षा बारहवीं अध्याय चार, साझेदारी फर्म का पुनर्गठन। और इस अध्याय में पुनर्गठन होने जा रहा है किसी साझेदार का सेवानिवृत्त होना, अर्थात रिटायर हो जाना या किसी साझेदार की मृत्यु हो जाना। जैसे कि हम सभी जानते हैं, किसी भी साझेदारी फर्म का पुनर्गठन करने के लिए हमें एक पुनः मूल्यांकन खाता बनाना होता है, उसके बाद साझेदारों का खाता और आखिरी में तुलन पत्र। और इसी तरह का एक प्रश्न आपकी परीक्षा में भी पूछा जाता है। तो चलिए एक उदाहरण के साथ इस प्रश्न को किया जाए। प्रश्न आपके सामने है। 31 मार्च 2007 को मोहित, नीरज और सोहन का तुलन पत्र आपके सामने, जिसमें दायित्व हैं लेनदार, मोहित, नीरज, सोहन की पूंजी और एक सामान्य संचय। और परिसंपत्तियों में आपके पास हैं भवन, मशीन, स्टॉक, देनदार व बैंक में रोकड़। देखिए, और जब भी पुनर्गठन होता है, वह किसी भी कारण से हो, प्रवेश से हो, रिटायरमेंट से हो या किसी साझेदार की मृत्यु से हो, कुछ शर्तें तो रखी ही जाती हैं। तो ठीक उसी तरीके की शर्तें इस प्रश्न में भी दी गई हैं। जैसे भवन, भवन का मूल्य 20% अधिक पाया जाएगा, तो यह एक फायदा है और पुनः मूल्यांकन खाते में इसको क्रेडिट साइड पे दिखाया जाएगा। देनदारों का डूबत ऋण 15% तक बढ़ाएँ। देनदार 20,000, इनका 15% 3,000 होता है, परंतु पहले से ही यह 1,000 आपको दिया हुआ है, अर्थात 2,000 प्रावधान और बनाना होगा। तीसरी शर्त है मशीनरी पर 20% ह्रास, डेप्रिसिएशन, 50,000 का 20% 10,000 रुपए से मशीन की कीमत में कटौती की जाएगी। उसके बाद चौथी शर्त इस प्रश्न की रीढ़ की हड्डी है। जैसे फर्म की ख्याति का मूल्यांकन बहत्तर हजार रुपए हुआ। हम पहले ही इस बात की चर्चा कर चुके हैं कि ख्याति जाने वाले साझेदार को दी जाएगी और यह किसके द्वारा दी जाएगी? यह दी जाएगी उन साझेदारों के द्वारा जिनका लाभ अनुपात में लाभ होने वाला है, अर्थात अभिलाभ।
इस प्रश्न में जाने वाले साझेदार का नाम है नीरज। नीरज दूसरा साझेदार है और नीरज की ख्याति का हिस्सा उसके लाभ अनुपात के हिसाब से निकाला जाएगा और उस मूल्य की पूर्ति मोहित और सोहन करेंगे। अब पांचवी शर्त यह कही गई है, नीरज के जाने के बाद कुल पूंजी एक लाख बीस हजार रुपए तय की गई है। अब प्रश्न की मांग यह है कि आप एक पुनः मूल्यांकन खाता बनाएँ, साझेदारों के खाते बनाएँ और तुलन पत्र नीरज के फर्म को छोड़ जाने के बाद। चलिए एक एक करके सभी शर्तों के साथ न्याय करते हैं। पहली शर्त है भवन। भवन का मूल्य 20% अधिक है। आप देख सकते हैं भवन एक लाख है और इसका 20% अधिक हो जाना फर्म के लिए फायदा है और यह पुनः मूल्यांकन खाते में जमा राशि में लिख दिया जाएगा। दूसरी शर्त है देनदारों पर डूबत ऋण के लिए प्रावधान 15% तक बढ़ाएँगे। जैसा कि आप जानते हैं देनदार बीस हजार हैं, बीस हजार का 15% तीन हजार और प्रावधान एक हजार पहले से ही मौजूद है। इसका मतलब दो हजार का प्रावधान और बनाना होगा जो फर्म के लिए एक घाटा है। अब आते हैं तीसरी शर्त पर। मशीनरी पर 20% ह्रास लगाएगा। मशीन जो कि पचास हजार है, इसका 20% दस हजार, यह भी फर्म के लिए घाटा है। अब आप देख सकते हैं जमा राशि बीस हजार और नाम राशि बारह हजार और जो लाभ हुआ वह हुआ आठ हजार। यह पुराने सभी साझेदारों को उनके लाभ अनुपात में बांट दिया जाएगा, जो दो अनुपात एक अनुपात एक है, चार हजार, दो हजार और दो हजार। अब दूसरा खाता जो हमें बनाना है वह है साझेदारों के खाते। तुलन पत्र के हिसाब से मोहित, नीरज और सोहन, इनके पूंजी का शेष अस्सी हजार, चालीस हजार और चालीस हजार है और तुलन पत्र में ही आपको एक सामान्य संचय, जनरल रिजर्व, अर्थात पुरानी सेविंग, अब इस संचय को इन पुराने साझेदारों ने ही जोड़ा था, तो इस संचय पर पुराने साझेदारों का हक पुराने अनुपात में होगा, जो है बीस हजार। बीस हजार को अगर दो एक एक के अनुपात में पुराने साझेदारों को बांटें तो वह बनता है दस हज़ार, पाँच हज़ार और पाँच हज़ार। अब जैसे कि आप पुनः मूल्यांकन खाते का लाभ पहले ही निकाल चुके हैं, वह भी चार, दो और दो। इस तरीके से पुराने साझेदारों को पुराने लाभ अनुपात में ही बांट दिया जाएगा। अब चलते हैं सबसे मुख्य शर्त पर, जो है ख्याति की शर्त। ख्याति का मूल्यांकन बहत्तर हजार रुपये किया गया था। बहत्तर हजार रुपये में जाने वाले साझेदार का हिस्सा एक बटे चार अर्थात अट्ठारह हजार रुपये है। और यह अट्ठारह हजार रुपये पुराने साझेदार या कह लीजिए बचे हुए साझेदार, जिनका नाम है मोहित और सोहन, अपने अनुपात में, अपने अभिलाभ अनुपात में जाने वाले साझेदार को देंगे, जो बारह हजार और छह हजार बनता है। देखिए, क्योंकि जाने वाला साझेदार अपनी कैपिटल बढ़वाना चाहता है, अपनी पूंजी बढ़वाना चाहता है, तो वह जमा क्रेडिट साइड से बढ़ेगा बारह और छह, और जो साझेदार रह जाएँगे वह डेबिट हो जाएँगे बारह और छह। विद्यार्थियों, यहां आपको ध्यान देना है, जितनी भी शर्तें और जितना भी प्रश्न अभी तक हमने पूरा किया है, यह सामान्य सवाल था। अब यहां हम इस खाते को बैलेंस करेंगे और जो हमको शेष मूल्य पता लगे वह है मोहित का बयासी हजार, नीरज पैंसठ हजार, सोहन इकतालीस हजार। अगर प्रश्न हमें पूंजी की रकम जो पहले से ही एक लाख बीस हजार तय करके दी गई थी उसके बारे में कुछ ना कहता तो प्रश्न यहीं खत्म हो जाता। नीरज जो कि जाने वाला साझेदार है, उसको हम या तो उसको रोकड़ दे देते या इस पैंसठ हजार रुपए को अपना कर्ज मान लेते। परंतु प्रश्न ने हमसे यह कहा है कि नीरज के फर्म को छोड़ जाने के बाद फर्म की कुल पूंजी एक लाख बीस हजार दोनों पुराने साझेदार अपने लाभ अनुपात अर्थात दो अनुपात एक में बांट लेंगे। यदि किसी को पैसा लाना होगा तो वह लाएगा और अगर हिसाब से किसी का पैसा निकालना बनता होगा तो वह निकाल लेगा। तो चलिए देखते हैं साधारण प्रश्न के खत्म होने के बाद किस तरीके से पूंजी की शर्तों को प्रश्न पूरा करता है। आप देख सकते हैं कि इस बयासी हजार को, पैंसठ हजार को और इकतालीस हजार को ऐसे का ऐसा क्रेडिट साइड में भेज दिया गया। और अब लाभ अनुपात के हिसाब से एक लाख बीस हजार जो शेष साझेदार हैं मोहित और सोहन, उनको पहले से ही शेष रखा गया है। अब बयासी हजार मोहित की आज की पूंजी है, परंतु अस्सी हजार उसका शेष, मतलब मोहित दो हजार रुपये बैंक से लेकर चले जाएँगे। और सोहन जिनकी पूंजी बनती इकतालीस हजार है, उनको दी गई पूंजी चालीस हजार है और वह एक हजार रुपये बैंक से लेकर चले जाएँगे। और नीरज जो हमारा सेवानिवृत्त साझेदार है, वह फर्म को छोड़कर जा रहा है, हमें उसके पूरे पैंसठ हजार रुपये बैंक से अदा करने होंगे। और कुछ इस तरह साझेदारों के खाते पूरे होते हैं। अब यह जो भी शर्तें हमने पुनः मूल्यांकन खाते और साझेदारों के खाते में करी है, यह सभी शर्तें अपने अपनी संपत्तियों और देयताएँ में ठीक करके तुलन पत्र में लिखी जाएँगी। जैसे भवन, एक लाख का भवन बीस प्रतिशत अधिक होके दिखाया जाएगा। पचास हजार की मशीन दस हजार कम करके दिखाई जाएगी। स्टॉक जितना था उतना ही दर्शाया जाएगा। देनदारों के ऋण सत्रह हजार, बीस हजार में से एक हजार का प्रावधान पहले से ही था और दो हजार का प्रावधान हमने अब और बनाया। लेनदार इक्कीस हजार के ही थे और वह अब भी इक्कीस हजार के ही हैं।
अब यह बैंक अधिविकर्ष, इसके लिए हमें एक खाता बनाना होगा, बैंक रोकड़ का खाता, जो इस प्रश्न की आखिरी मांग है। और आप देख चुके हैं कि मोहित और सोहन यह हमारे बचे हुए साझेदार हैं और इनकी पूंजी अस्सी हजार और चालीस हजार तय की गई थी। अब मैं आपको प्रश्न की आखिरी मांग, जो बैंक रोकड़ खाता है, वह बताने जा रहा हूँ। उससे पहले आप यह देख लीजिए कि आपके पास बैंक में पहले से ही चौदह हजार रुपये थे और पूरे प्रश्न के दौरान बैंक में कई बार पैसा लाया और ले जाया गया है। जैसे नीरज को पैंसठ हजार रुपये दिए गए, मोहित को दो हजार रुपये दिए गए और सोहन को भी एक हजार रुपया दिया गया। तो चलिए बैंक खाता बनाया जाए। बैंक क्योंकि एक एसेट है, संपत्ति है, तो उसका शेष डेबिट साइड से शुरू किया जाएगा और क्रेडिट अर्थात जमा, जमा से किसी भी संपत्ति को घटाया जाता है, क्रेडिट साइड से किसी भी संपत्ति को घटाया जाता है। 2000 मोहित को दिया गया, 1000 सोहन को दिया गया और पैंसठ हजार जाने वाले साझेदार नीरज को दिया गया। अब आप देख सकते हैं कि चौदह हजार के शेष में से आपने अड़सठ हजार रुपए तीनों साझेदारों को दिए। इस तरह से बैंक में आपका जो शेष है वह माइनस में अर्थात ओवरड्राफ्ट रह जाता है और वह निकला चौवन हजार। और क्योंकि यह हमारी एक देनदारी है, हमने यह पैसा बैंक को देना है, इसलिए यह आपकी दायित्व अर्थात लायबिलिटी साइड पे दिखाया जाता है। इस प्रकार तुलन पत्र खत्म होता है और यह प्रश्न भी। विद्यार्थियों से निवेदन है कि इस प्रकार के प्रश्न आपकी पाठ्य पुस्तक में दिए हुए हैं, उनका अभ्यास करें। अब हम सीखेंगे ऋण खाता। देखिए, प्रश्न आपके सामने है। अमरेंद्र, महेंद्र तथा जोगेंद्र एक फर्म में साझेदार हैं। महेंद्र फर्म से सेवानिवृत्त होता है, रिटायर होता है। महेंद्र, उसकी सेवानिवृत्ति की तिथि को उसके साठ हजार रुपए दे हैं। मैंने कहा हम सीखने जा रहे हैं ऋण खाता।
जैसे पिछले प्रश्न में हमने जाने वाले साझेदार को पैसा चुका दिया, परंतु ऐसा हमेशा नहीं होगा। हो सकता है कि जाने वाले साझेदार को जो रकम हमें चुकानी है वह हमारे पास ना हो। वह रकम हमारे लिए एक लाइबिलिटी है, एक लोन है, एक ऋण है, जैसे एक बैंक का लोन होता है। अब हमें बैंक के लोन पे भी ब्याज देना होता है, तो ठीक इसी तरह हमें इस साझेदार के ऋण के ऊपर भी ब्याज देना होगा, जिसको अलग-अलग विधि से अलग-अलग फर्म दिया करती हैं। हमारे पास भी इस तरह की तीन विधि हमारे कक्षा बारहवीं के पाठ्यक्रम में है। तो चलिए उसमें से एक विधि आज सीखते हैं। पहली विधि में कहा गया है कि जो भी शेष राशि है उसकी चार वार्षिक किश्तें 12% ब्याज के साथ दी जाएँ। जैसे कि हम जानते हैं साठ हजार रुपए की चार किश्तें पंद्रह पंद्रह हजार होती हैं, परंतु विधि में कहा गया है कि यह 12% ब्याज के साथ अदा करनी होगी। अब हमें एक ऋण खाता बनाना है। ऋण क्योंकि एक लायबिलिटी है तो वह क्रेडिट साइड से शुरू होगा और यह ऋण हर साल के आखिरी दिन किश्तों के रूप में, चार किश्तों के रूप में चुकाया जाएगा। 12% के ब्याज के अनुसार पहले साल का ब्याज हुआ बहत्तर सौ रुपये और क्योंकि जो हमारी किश्त है वो ब्याज और पंद्रह हजार रुपये मिला के अदा की जाएगी, तो देखिए डेबिट साइड से पहली किश्त पंद्रह हजार और बहत्तर सौ मिला के बाईस हजार दो सौ रुपये अदा कर दिया गया है। और पहले साल के अंत में जो शेष ऋण बचा वह बचा पैंतालीस हजार। और अब दूसरे साल जो ऋण बचा वह बचा पैंतालीस हजार, उसका बारह प्रतिशत ब्याज बना चौवन सौ रुपया। चौवन सौ रुपये जमा पंद्रह हजार, बीस हजार चार सौ। अब ऋण की जो शेष राशि बची वह है तीस हजार। अब तीसरे साल में तीस हज़ार का बारह प्रतिशत ब्याज छत्तीस सौ रुपये और किश्त पंद्रह हज़ार जमा छत्तीस सौ अट्ठारह हज़ार छह सौ। अब जो बचा हुआ ऋण है वह है पंद्रह हज़ार और यह आ गया आपका चौथा साल। चौथे साल में पंद्रह हज़ार के ऋण पे बारह प्रतिशत ब्याज बनता है अट्ठारह सौ रुपये और यह चौथे साल के अंत में सोलह हज़ार आठ सौ रुपये का आपने किया भुगतान और आपका ऋण खाता होता है खत्म। तो कुछ इस तरह हम ऋण खाता पूरा करते हैं। आप सभी इस तरह के प्रश्नों का अभ्यास अपनी पुस्तक से कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।